राम सिया राम सिया राम जय जय राम, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल Shanti Ganga पर स्वागत है। Bageshwar balaji महाराज की जय। दोस्तों, यदि आप भी Bageshwar balaji महाराज के भक्त हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा और वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। चारों जुग प्रताप तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा। जी हाँ दोस्तों, हनुमान जी का प्रताप चारों युगों में रहा है और आगे भी रहेगा, क्योंकि वे अजर अमर हैं। उन्हें अमरत्व का वरदान मिला हुआ है। वे जब तक चाहें शरीर में रहकर इस धरती पर मौजूद रह सकते हैं। दोस्तों, सिर्फ इस बात के लिए ही हनुमान चालीसा का आधुनिक दुनिया में महत्व नहीं बढ़ जाता है, बल्कि इसलिए भी है कि पूरे ब्रह्मांड में हनुमान जी ही एकमात्र ऐसे देवता हैं जिनकी भक्ति से हर तरह के संकट तुरंत ही हल हो जाते हैं। और यह एक चमत्कारिक सत्य है मित्रों। हनुमान चालीसा के महान कवि तुलसीदास जी ने लिखा था। हनुमान चालीसा से पहले भी हनुमान जी पर कई चालीसा लिखी गई और कई स्तुतियाँ भी लिखी गई थीं, लेकिन हनुमान चालीसा का महत्व इसलिए आधुनिक युग में है क्योंकि यह पढ़ने और समझने में बहुत ही सरल है और यह भी कि इस चालीसा में हनुमान जी के संपूर्ण चरित्र का वर्णन हो जाता है, जिससे उनकी भक्ति करने में आसानी होती है। दोस्तों, हनुमान जी की भक्ति के लिए आप कुछ भी पढ़ें, लेकिन हनुमान चालीसा सच में ही अपने आप में एक संपूर्ण रामचरितमानस की तरह है। हनुमान चालीसा लिखने वाले तुलसीदास जी राम के बहुत बड़े भक्त थे। उनके इसी विश्वास के कारण औरंगजेब ने उन्हें बंदी बना लिया था और कहते हैं कि वहीं बैठकर उन्होंने हनुमान चालीसा लिखा था। अंत में ऐसे कुछ हुआ, ऐसा कुछ हुआ कि औरंगजेब को उन्हें छोड़ना ही पड़ा। इस हनुमान चालीसा में चालीस छंद होते हैं मित्रों, जिसके कारण इसको चालीसा कहा जाता है। यदि कोई भी इसका पाठ करता है तो उसे चालीसा पाठ बोला जाता है। आधुनिक युग की भागम भाग में हनुमान चालीसा ही एक ऐसा पाठ है जिसे तुरंत ही आसानी से पढ़ा जा सकता है, लेकिन इसके लिए हनुमान जी की भक्ति होना बहुत जरूरी है। हिंदू धर्म में हनुमान चालीसा का बहुत ही महत्व है। इस चालीसा को पढ़ते रहने से व्यक्ति के मन में साहस, आत्मविश्वास और पराक्रम का संचार होता है। इसके कारण ही वह संसार पर विजय प्राप्त कर लेता है। दोस्तों, इसके हर एक छंद का बहुत महत्व है। जैसे यदि किसी का भी मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है तो आपको बल बुद्धि विद्या देहु मोहि हरहु कलेश विकार, इस पंक्ति का, इस चा, इस चौपाई का पाठ करते रहना चाहिए। यदि आपके मन में अकारण भय है तो आपको भूत पिशाच निकट नहीं आवे, महावीर जब नाम सुनावे, इस पंक्ति का उच्चारण करते रहना है।
दोस्तों, यदि किसी भी तरह से आपका कार्य सिद्ध नहीं हो रहा, आप कोई भी कार्य अपना सिद्ध करना चाहते हैं और ऐसा कार्य है जो आपको लग रहा है संभावना भी नहीं है सिद्ध होने की, तब आप इस पंक्ति का जाप शुरू कर दें। भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज संवारे। भीम रूप धरि असुर संहारे, रामचंद्र के काज संवारे। दोस्तों, आप देखेंगे कि आपका काम जरूर सिद्ध हो जाएगा। आप करके देखिए, बहुत ही चमत्कारिक प्रभाव है इस पंक्ति के। दोस्तों, अगला, यदि आप बीमार हैं और घर में आप देखते हैं अक्सर हमारी लाइफस्टाइल की वजह से हमारे घर में कोई ना कोई बीमारी बनी ही रहती है, तब आप इस पंक्ति का उच्चारण करें हनुमान चालीसा की। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। आपकी सारी परेशानियां, सारी बीमारियां समाप्त हो जाएंगी। यदि आप पर संकट आ गया है, कोई भी आपका साथ नहीं दे रहा, आप बिल्कुल अकेले खड़े हैं, को इस संसार में सब आपको मिथ्या लगता है, कोई भी आपका साथी नहीं है, तब आप इस पंक्ति को जरूर पढ़ें हनुमान चालीसा की। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बलबीरा। संकट कटे मिटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बलबीरा। संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। इस तरह से आप या तो संकट कटे मटे सब पीरा, जो सुमिरे हनुमत बलबीरा, इस पंक्ति को पढ़ें, या फिर संकट ते हनुमान छुड़ावे, मन क्रम वचन ध्यान जो लावे। दोस्तों, आप देखेंगे कि आप यदि दुनिया में अकेले हैं, कोई भी आपका साथ नहीं दे रहा, तो ये पंक्ति आप में आत्मविश्वास जगाएगी। हनुमान चालीसा की ये लाइनें बहुत का बहुत ही चमत्कारिक प्रभाव आपको दिखाएंगी, आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। आप करके देखिए, प्रतिदिन जो भी पंक्ति आप पढ़ें, आप जपें, मन में मन ही मन उनको जपते रहें। कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप बैठ कर ही या किसी भी निश्चित समय पर ही करें। यदि हाँ, आप निश्चित समय पर किसी भी पंक्ति का जाप करते हैं तो उसका भी आपको अलग तरह से प्रभाव देखने को मिलेगा, अलग फल आपको मिलेगा। लेकिन यदि आपके पास समय का अभाव है तो आप इस तरह भी पंक्तियों को पढ़ सकते हैं। यदि आप बुरी संगत में पड़े हैं दोस्तों, यह स, और आपकी यह संगति छूट ही नहीं रही है, किसी भी तरह की संगति हो सकती है, किसी फ़ोन, आजकल मोबाइल का ज़माना है तो फ़ोन की संगति हो सकती है, किसी नशे की संगति हो सकती है या कुछ और हो सकती है, तब आप यह पंक्ति पढ़ें हनुमान चालीसा की। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। महावीर विक्रम बजरंगी, कुमति निवार सुमति के संगी। इस पंक्ति को पढ़िए, आपकी संगति, बुरी संगति आपकी छूट जाएगी। दोस्तों, यदि आप किसी भी प्रकार के बंधन में हैं तो आप इस पंक्ति को जरूर पढ़िए। जो सत बार पाठ कर कोई, छूट ही बंदी महासुख होई।
इस पंक्ति को पढ़िए, आपको देखेंगे आपके जीवन में उचित और बहुत ही अच्छे प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे, बहुत अच्छा फल आपको इसका मिलने वाला है। किसी भी प्रकार का यदि आपको डर सता रहा है, किसी भी तरह से आपका मन घबरा रहा है, तो आप यह पंक्ति जरूर पढ़ें। सब सुख लहें तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। सब सुख लहें तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। और यदि आपके मन में किसी भी प्रकार की मनोकामना है दोस्तों, किसी भी तरह की मनोकामना, आपकी अभिष्ट से अभिष्ट मनोकामना भी पूरी हो जाएगी। आप हनुमान चालीसा की इस पंक्ति को जरूर पढ़ें। और मनोरथ जो कोई लावे, सोई अमित जीवन फल पावे। दोस्तों बहुत ही चमत्कारिक हमारे हनुमान जी की हनुमान चालीसा है और जो भी भक्त इसे मन से इसका पाठ करता है तो उस भक्त के जीवन में परिवर्तन अवश्यंभावी है, परिवर्तन जरूर होंगे। आप देखेंगे अवश्य आपका जीवन सुख से, शांति से और समृद्धि से भर जाएगा। दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में आपसे फिर मिलती हूँ नई जानकारी के साथ। तब तक आप वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। वीडियो में आप अंत तक बने रहे, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।